हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल pankhmore में। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब बढ़िया होंगे और अपनी पढ़ाई को पूरी मेहनत के साथ कर रहे होंगे। तो दोस्तों, पिछली वीडियो में हम वातापी या बादामी के चालुक्य और पल्लव वंश को पढ़ चुके थे। गुप्तोत्तर काल में गुप्त का गुप्त वंश के पतन के बाद गुप्तोत्तर काल में उत्तर भारतीय राजवंशों को हमने पहली वीडियो में देखा था और फिर दक्षिण भारतीय राजवंशों को हमने देखा। दक्षिण भारतीय राजवंशों की आज हमारी ये दोस्तों दूसरी वीडियो है। पहली वीडियो में आपको हम पहली वीडियो में मैंने मैप के जरिए सारे जितने भी राजवंश दक्षिण भारत में थे सभी राजवंशों को मैंने बता दिया था। और कल की वीडियो में हमने वातापी या बादामी के चालुक्य वंश और पल्लव वंश को हमने पढ़ा था। आज की इस वीडियो में क्योंकि आपको पता होगा कि जो चालुक्य वंश था उसकी तीन शाख, तीन शाखाएं थी, एक बादामी के चालुक्य वंश, कल्याणी का चालुक्य वंश और वेंगी का चालुक्य वंश। होता क्या है दोस्तों कि चालुक्य वंश में जो वातापी का चालुक्य वंश है, वातापी के चालुक्य वंश के पतन के बाद या वातापी के जो चालुक्य वंश था उसके अंतिम शासक, अंतिम शासक को जो राष्ट्रकूट वंश के शासक थे जिनका नाम था दंतीय दुर्ग, दंतीय दुर्ग के द्वारा हरा दिया जाता है और राष्ट्रकूट और राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की जाती है। राष्ट्रकूट वंश के पतन के बाद या राष्ट्रकूट वंश के अंतिम शासक जिसका नाम था कर्क तृतीय, जो कि अंतिम शासक थे राष्ट्रकूट वंश के, उसे तैलप द्वितीय के द्वारा हराया जाता है, जो कि तैलप द्वितीय जो कि कल्याणी के चालुक्य वंश के संस्थापक थे। चालुक्य वंश के दोस्तों तीन शाखाएं थी, लेकिन चालुक्य वंश की जो मूल शाखाएं थी बादामी या वातापी का चालुक्य वंश, उसके बाद राष्ट्रकूट वंश आता है। फिर इसके बाद हम देखते हैं कल्याणी के चालुक्य या वेंगी के चालुक्य। तो दोस्तों दक्षिण भारत का ये Part- 2 है जिसमें हम राष्ट्रकूट वंश को पढ़ेंगे और जो हमारे कल्याणी के चालुक्य और वेंगी के चालुक्य इनको देखेंगे। और कुछ महत्वपूर्ण बिंदु है कि स्थापत्य कला दक्षिण भारत की क्या रही राष्ट्रकूट वंश में, उनको भी हम देखेंगे ताकि सभी प्रश्नों को हम बना सकें। तो चलिए दोस्तों, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए सीधे अपने वीडियो पे आते हैं। तो दोस्तों मैं सोच रहा हूं कि कल्याणी के वंश, कल्याणी के चालुक्य और वेंगी के चालुक्य को बाद में अपन पढ़ेंगे। जैसे टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग हम शुरू से पढ़ते आए हैं वैसे ही पढ़ेंगे कि वातापी या बादामी के चालुक्य वंश के पतन के बाद जिस राष्ट्रवंश का दक्षिण भारत में उदय हुआ वह था दोस्तों राष्ट्रकूट वंश। तो इससे पहले हम राष्ट्रकूट वंश को पढ़ते हैं, फिर हम इन दोनों राजवंशों को पढ़ेंगे और इसी तरह आपको लिखना है।
तो दोस्तों देखते हैं, कल की वीडियो में लोकेशन को देख दिया था तो बार बार लोकेशन को हम नहीं देखेंगे, आज की वीडियो में केवल हम पढ़ेंगे। राष्ट्रकूट वंश, राष्ट्रकूट वंश का जो मूल स्थान था वह लातूर जो महाराष्ट्र वाला क्षेत्र था, क्योंकि मैंने मैप पे आपने देखा भी होगा कि जो वातापी के चालुक्य थे वो महाराष्ट्र और कर्नाटक वाले क्षेत्रों में अवस्थित थे। अब वातापी के चालुक्य वंश के पतन के बाद राष्ट्रकूट वंश का उसी क्षेत्र पर उदय होता है। तो इसका जो मूल क्षेत्र था लातूर महाराष्ट्र में था। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पीसीएस में एक बार पूछा गया है। वातापी के चालुक्यों के समकालीन राष्ट्रकूट वंश था। वातापी के चालुक्य वंश के समकालीन राष्ट्रकूट वंश था, यह इंपॉर्टेंट है, आप याद रखेंगे। इसके बाद में राष्ट्रकूट वंश का जो पहला शासक आता है, राष्ट्रकूट वंश का जो पहला शासक आता है वह आता है दोस्तों दंती दुर्ग। दंती दुर्ग के द्वारा, दंती दुर्ग के द्वारा चालुक्य नरेश कीर्तिवर्मन या चालुक्य वंश के, वातापी के चालुक्य वंश के अंतिम शासक कीर्तिवर्मन को पराजित कर, कीर्तिवर्मन को पराजित कर सात सौ बावन ईस्वी में, सात सौ बावन ईस्वी में राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की जाती है। तो याद रखेंगे दोस्तों, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, कई बार एग्जाम में दोस्तों पूछा जाता है कि कीर्तिवर्मन को किसने पराजित कर कर राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की थी या राष्ट्रकूट वंश की स्थापना दंती दुर्ग ने किसे पराजित कर की थी। तो याद रखेंगे दोस्तों, दंती दुर्ग ने राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था, जिसने सात सौ बावन ईस्वी में चालुक्य नरेश कीर्तिवर्मन को हराकर, कीर्तिवर्मन को हराकर राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है और याद रखेंगे दंती दुर्ग जो कि संस्थापक हैं। इसके बाद में दंती दुर्ग ने जो राष्ट्रकूट वंश की राजधानी बनाया, वह बनाया राजधानी दोस्तों मान्यखेत को। किसे दोस्तों? मान्यखेत को, जो कि आपको याद भी होगा दोस्तों, याद है कि नहीं है? याद होगा यकीनन दोस्तों, आपको याद भी होगा कि वातापी के चालुक्य वंश की राजधानी की अगर हम बात करते हैं, पहले तो मान्यखेत थी, लेकिन बाद में वातापी की चालुक्य वंश की राजधानी क्या हो जाती है? वातापी हो जाती है, जिसके कारण वो वातापी के चालुक्य कहलाए। लेकिन जो दंती दुर्ग ने राजधानी बनाया वह मान्यखेत को बनाया और उज्जैन में इसने एक यज्ञ करवाया था। यज्ञ क्यों महत्वपूर्ण है दोस्तों? क्योंकि देख सकते हैं कि राजधानी है मान्यखेत और उज्जैन है उत्तर भारतीय क्षेत्र। उत्तर भारतीय क्षेत्र में यज्ञ क्यों करवाएगा ये? इसलिए करवाएगा कि त्रिपक्षीय संघर्ष जो कि कन्नौज में आक्रमण हुआ करते थे, इसीलिए उज्जैन में इसने एक यज्ञ करवाया था। एग्जाम में ऐसा प्रश्न पूछा जाता है कि राष्ट्रकूट वंश के किस शासक ने, राष्ट्रकूट वंश के किस शासक ने उज्जैन में यज्ञ करवाया था? पीसीएस में एक बार पूछा गया था कि उसने दंतीय दुर्ग ने करवाया था। यह रहे दोस्तों राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक दंतीय दुर्ग। इनके बारे में केवल दोस्तों दो पॉइंट है। कीर्तिवर्मन को पराजित कर राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की, मान्यखेत को कैपिटल बनाया और उज्जैन में यज्ञ करवाया। अगले शासक आ जाते हैं दोस्तों कृष्ण प्रथम। कृष्ण प्रथम, पूर्ण रूप से चालुक्यों को पराजित किया। पूर्ण रूप से चालुक्यों को किसने पराजित किया? तो कृष्ण प्रथम ने पराजित किया। वेंगी के चालुक्यों, मैसूर के गंगों को पराजित किया और एलोरा में कैलाश मंदिर का निर्माण कराया। इनके बारे में दोस्तों यही तीन चार पॉइंट है जो इंपॉर्टेंट है और पूछे जाते हैं कि पूछता है एग्जाम में कि पूर्ण रूप से चालुक्यों को किसने पराजित किया था, तो किसने किया था? कृष्ण प्रथम ने, जो कि राष्ट्रकूट वंश के शासक थे। एक एक पॉइंट को दोस्तों आप याद करते चलिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और जब एग्जाम में यही पॉइंट बनेंगे और आप जब कर पाएंगे तो आपको खुशी मिलेगी कि हाँ, जिस तरीके से हमने पढ़ाई की थी उसी तरीके से प्रश्न बन रहे हैं और प्रश्न एग्जाम में आए हैं जो हम बना पा रहे हैं। यकीनन दोस्तों अगर आप छोड़ते जाएंगे प्रश्नों को या जो पॉइंट टफ लगेगा आपको वो छोड़ देंगे, अगर वही प्रश्न एग्जाम में बनता है तो फिर आपको बनाने में कंफ्यूजन होगी। कृष्ण प्रथम पूर्ण रूप से चालुक्यों किसने पराजित किया? पराजित किया तो कृष्ण प्रथम ने। वेंगी के चालुक्यों, वेंगी के चालुक्यों, मैसूर के गंगों, ये कुछ राजवंश है दोस्तों, ये क्षेत्रीय राजवंश है। क्षेत्रीय राजवंश सीमावर्ती जो राजवंश थे उनमें जैसे कि मैसूर के गंग वंश है और दोस्तों छोटे छोटे राजवंश है, उनको हम अगली वीडियो में देखेंगे, तब ज्यादा आपको क्लियर समझ में आएगा। फिलहाल के लिए आप याद कर लें कि वेंगी के चालुक्यों और मैसूर के गंगों को पराजित किया था और एलोरा में कैलाश मंदिर का निर्माण जो करवाया था, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कृष्ण प्रथम ने करवाया था। किसने दोस्तों? कृष्ण प्रथम ने। अब देखते हैं दोस्तों राष्ट्रकूट वंश के जो अगले तीसरे शासक आते हैं वह आते हैं दोस्तों ध्रुव प्रथम। कौन आते हैं दोस्तों? ध्रुव प्रथम आते हैं कन्नौज पर अधिकार करने के लिए। इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, याद रखेंगे कि कन्नौज पर अधिकार करने के लिए त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया था। किसमें दोस्तों? त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया था। अब दोस्तों थोड़ा सा समझ लेते हैं क्योंकि त्रिपक्षीय संघर्ष काफी लंबा चला था, ज्यादा हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है। एग्जाम में जो प्रश्न बनते हैं उन्हीं को हम देखेंगे। कि उत्तर भारतीय राजवंशों में गुप्तोत्तर काल में हमने देखा था हर्षवर्धन को, जो कि पुष्यभूति वंश या वर्धन वंश के प्रमुख शासक थे, प्रमुख शासक थे। अब हर्षवर्धन होता क्या है दोस्तों कि हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद हर्षवर्धन की 606 से लेकर 647 तक हर्षवर्धन शासन करते हैं और 647 में जब हर्षवर्धन की मृत्यु हो जाती है तो हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद कन्नौज पर कोई, कोई एक प्रमुख शासक नहीं था, शक्तिशाली शासक नहीं था जो कन्नौज पर संभाल पाता। इसीलिए कन्नौज दोस्तों विभिन्न शक्तियों के आक्रमण का केंद्र बनता गया और विभिन्न शक्तियों में कई शक्तियों ने कन्नौज पर जीतने का प्रयास किया। लेकिन दोस्तों जो त्रिपक्षीय और प्रमुख शक्तियां रही, जो प्रमुख शासक रहे, वो तीन वंश थे। तीन वंशों को हम कहते हैं कि उत्तर भारत का त्रिपक्षीय संघर्ष। इसमें दोस्तों शामिल कौन कौन थे त्रिपक्षीय संघर्ष में, जिन्होंने कन्नौज पर जीतने के लिए आपस में ही लड़ाई की। इसमें दोस्तों हम देखते हैं प्रतिहार वंश, प्रतिहार वंश, जो दोस्तों प्रतिहार वंश है हम अगली वीडियो में देखेंगे। एक दोस्तों राष्ट्रकूट वंश जो कि हम पढ़ रहे हैं, राष्ट्रकूट वंश, और तीसरा जो आ जाता है दोस्तों पाल वंश। इन तीन राजवंशों में दोस्तों कन्नौज को जीतने के लिए आपस में ही त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ। यह करीब त्रिपक्षीय संघर्ष डेढ़ सौ वर्षों तक चलता रहा और अंततः दोस्तों कई बार कई राजवंश जीते, जैसे कि राष्ट्रकूट वंश जीते, इसके बाद में दोस्तों प्रतिहार वंश, और अंततः प्रतिहार वंश त्रिपक्षीय संघर्ष में प्रतिहार वंश की विजय हुई और कन्नौज पर अधिकार कर लिया। अब एग्जाम में दोस्तों प्रश्न पूछा जाता है कि त्रिपक्षीय संघर्ष किसके लिए था, तो कन्नौज पर कन्नौज पर अधिकार करने के लिए था। और त्रिपक्षीय वंश में, त्रिपक्षीय संघर्ष में कौन कौन शामिल थे, तो राष्ट्रकूट वंश, गुर्जर प्रतिहार वंश और पाल वंश, ये तीन शामिल थे। अंततः विजय किसकी हुई? अंततः जो विजय हुई है वह हुई है दोस्तों प्रतिहार वंश की, यह था। और जो ध्रुव प्रथम थे इन्होंने ही त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया था और भाग लेकर इन्होंने प्रतिहार वंश के एक शासक वत्सराज को हराया और धर्मपाल यानी कि पाल वंश के शासक एक धर्मपाल को हराया। पाल वंश एक दोस्तों सीमावर्ती राजवंश है। जब हम दोस्तों सीमावर्ती राजवंशों को पढ़ेंगे, छोटे छोटे से राजवंश, इनके बारे में कुछ पॉइंट पूछे जाते हैं, जैसे संस्थापक कौन थे, किस क्षेत्र में अवस्थित थे, इनके बारे में अगली वीडियो में हम इन्हीं को डिस्कस करेंगे। आप अभी के लिए याद कर लें कि जो ध्रुव प्रथम थे त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया, प्रतिहार शासक वत्सराज को हराया और पाल शासक धर्मपाल को इन्होंने हराया। इसके बाद में गंगा यमुना को, गंगा को और यमुना को अपने प्रतीक चिन्ह के रूप में इन्होंने अपनाया। गंगा यमुना को अपने प्रतीक चिन्ह के रूप में किसने अपनाया, तो ध्रुव प्रथम ने अपनाया था। इसके बाद में दोस्तों आते हैं अगले शासक चौथे, जो है गो गोविंद या तृतीय। कौन दोस्तों? गोविंद तृतीय। गोविंद तृतीय त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लेकर, क्योंकि मैंने दोस्तों पहले ही बताया कि त्रिपक्षीय संघर्ष करीब करीब डेढ़ सौ वर्षों तक चलता रहा था, और त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लेकर त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लेकर गुर्जर प्रतिहार शासक नागभट्ट को नागभट्ट को तथा धर्मपाल को गोविंद तृतीय ने पराजित किया था। गोविंद तृतीय ने पराजित किया था। इसके बाद में दोस्तों आ जाता है पल्लव वंश, पांड्य वंश और गंग वंश को नष्ट किसने किया था, तो गोविंद तृतीय ने नष्ट किया था और यह एक राष्ट्रकूट वंश के प्रमुख शासक थे। फिर से दोस्तों देखते हैं कि ध्रुव प्रथम और गोविंद तृतीय इन्होंने त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया था। जो ध्रुव प्रथम थे उन्होंने राष्ट्रकूट वंश के, उन्होंने प्रतिहार शासक प्रतिहार शासक वत्सराज को और पाल शासक धर्मपाल को पराजित किया। इसके बाद में फिर आ जाते हैं गोविंद तृतीय। इन्होंने भी त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया और गुर्जर प्रतिहार शासक नागभट्ट को और धर्मपाल को पराजित किया। पल्लव वंश, पांड्य वंश तथा गंग वंश को, गंग वंश भी एक दोस्तों क्षेत्रीय राजवंश है, उसको भी हम देखेंगे। गंग वंश को भी नष्ट इन्होंने ही किया था। अगले शासक जो आ जाते हैं दोस्तों वह आते हैं अमोघ वर्ष। राष्ट्रकूट वंश में दोस्तों बहुत ज्यादा शासक रहे हैं। वो शासक जो इंपॉर्टेंट है उनको मैंने लिखा है जिनसे एग्जाम में बार-बार प्रश्न पूछे जाते हैं। अगले शासक हैं दोस्तों अमोघ वर्ष। अमोघ वर्ष दोस्तों इनके बारे में कहा जाता है कि एक बहुत बड़े विद्वान तथा एक साहित्यकार थे। इन्होंने कभी भी कोई युद्ध वगैरह की बातें इनके बारे में इनके साम्राज्य में देखने को नहीं मिलती हैं। इन्होंने अपने दरबार में कई विद्वानों को भी आश्रय दिया और बहुत से ग्रंथों की रचना इनके दरबार में की गई। देखते हैं दोस्तों इनके बारे में। अमोघ वर्ष, अमोघ वर्ष जो इनके संरक्षक थे वह थे कर्क। याद रखेंगे दोस्तों, एक बार पूछा गया था कि अमोघ वर्ष के संरक्षक कौन थे, तो वह थे दोस्तों कर्क। और अमोघ वर्ष जैन धर्म के अनुयायी थे। किस धर्म के? जैन धर्म के अनुयायी थे। इन्होंने एक प्रमुख ग्रंथ भी लिखा था जिसका नाम है कवि राज मार्ग, जो कि कन्नड़ भाषा में लिखा गया है। यह दोनों प्रश्न भी दोस्तों पूछे गए हैं कि कवि राज मार्ग की रचना किसके द्वारा की गई है, तो अमोघ वर्ष के द्वारा की गई है। किस भाषा में की गई है, तो कन्नड़ भाषा में की गई है। याद रखेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके दरबार में जो विद्वान थे, विद्वानों में जैसे कि दोस्तों जिनसेन, सतकायन और महावीराचार्य। एक बार फिर से याद करेंगे दोस्तों, अमोघ वर्ष के दरबार में तीन विद्वान थे। कितने दोस्तों? तीन विद्वान थे। एक थे दोस्तों जिनसेन, सतका-, सतकायन और महावीराचार्य। जिनसेन के द्वारा आदि पुराण की रचना की जाती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैं कहूंगा। पहला प्रश्न बनता है कि जिनसेन, सतकायन और महावीराचार्य किसके दरबार में विद्वान थे, तो किसके? अमोघ वर्ष के दरबार में। अमोघ वर्ष कौन था, तो राष्ट्रकूट वंश का एक शासक था। आदि पुराण की रचना किसके द्वारा की गई है, दूसरे प्रश्न दोस्तों इस तरीके से बनते हैं, किसके द्वारा? जिनसेन के द्वारा की गई है। अमोघ वृत्ति के जो लेखक हैं, अमोघ वृत्ति की रचना किसने की है, तो सतकायन के द्वारा अमोघ वृत्ति की रचना की गई है। गणित सार संग्रह इंपॉर्टेंट है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है मैं कहूंगा। गणित सार संग्रह की रचना किसके द्वारा की गई है, तो महावीराचार्य के द्वारा की गई है। और हुआ क्या दोस्तों कि अमोघ वर्ष, अमोघ वर्ष थे, इन्होंने तुंगभद्रा नदी में समाधि ली थी। किसमें दोस्तों? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक बार पूछा गया है कि तुंगभद्रा नदी में किसने समाधि ली थी, तो अमोघ वर्ष ने समाधि ली थी। अगले शासक जो आते हैं वह आते हैं दोस्तों इंदिरा तृतीय। कौन आते हैं दोस्तों? इंद्र तृतीय। लाइट नहीं है दोस्तों, और कल थोड़ी सी बारिश हुई थी तो आज इतनी गर्मी है कि मैं बता नहीं सकता। गर्म ये कमरा थोड़ा सा बस रोशनी आने के लिए जगह है और बहुत गर्मी है आज तो।
इंद्र तृतीय, इंद्र तृतीय जो कौन थे दोस्तों? राष्ट्रकूट वंश के एक शासक थे, राष्ट्रकूट वंश के एक शासक थे। अरब यात्री जो कि कहा जाता है अल मसूदी, अल मसूदी एक अरब यात्री था जो किसके शासनकाल में भारत आया था? वह इंद्र तृतीय के शासनकाल में भारत आया। याद रखेंगे कई बार UPSC में, SSC में और किसी भी स्टेट पीसीएस में हर बार यह प्रश्न पूछा ही जाता है कि अल मसूदी किसके शासनकाल में भारत आया था? तो इंद्र तृतीय के शासनकाल में भारत आया था। और कहाँ का यात्री था? तो अल मसूदी एक अरब यात्री था, अरब यात्री था। इसके बाद में दोस्तों अगला पॉइंट है प्रतिहार शासक महीपाल को इसने पराजित किया था। प्रतिहार शासक महीपाल को, महीपाल को इंद्र तृतीय ने प्रतिहार शासक महीपाल को पराजित किया था। जब हम प्रतिहार वंश को पढ़ लेंगे तब आप इस वीडियो को जब देख के अपनी नोट्स को बना लेंगे और जब नोट्स को पढ़ेंगे तो यकीनन दोस्तों आपको समझ में आएगा, क्योंकि दक्षिण भारत में जितने भी राजवंश थे एक साथ ही एक दूसरे के समकालीन ही चल रहे थे और त्रिपक्षीय संघर्ष में दोस्तों कई बार संघर्ष हुए, इसलिए थोड़ा सा ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। फिर भी मैंने दोस्तों काफी आसान भाषा में आपको लिखा है कि इंद्र तृतीय अल मसूदी अरब यात्री जो था इसी के शासनकाल में भारत आया था। प्रतिहार शासक महिपाल को इसने पराजित किया था और 915 एडी में, 915 ईस्वी में कन्नौज पर आक्रमण भी किया था। 915 एडी में कन्नौज पर आक्रमण का कन्नौज को किसने लूटा था तथा संपूर्ण भारत में एक प्रसिद्धि के रूप में हासिल किया था, प्रसिद्धि हासिल की थी, तो वह कौन था? इंद्र तृतीय था। अगला शासक दोस्तों जो आता है वह आता है दोस्तों कृष्ण तृतीय। कृष्ण तृतीय आता है कौन? इससे पहले दोस्तों हम कृष्ण प्रथम को पढ़ चुके हैं, आपको केवल बस इतना ही याद रखना है कि कृष्ण प्रथम यह थे दोस्तों, कृष्ण प्रथम यह थे दोस्तों, कृष्ण तृतीय यह इंद्र तृतीय। इस तरीके से दोस्तों आप जब इनको याद रखेंगे, और अक्सर पेपर में जब कंफ्यूजन बनता है इन्हीं को लेकर बनता है। अगले शासक हैं कृष्ण तृतीय। इनकी जो उपाधियां हैं दोस्तों काफी महत्वपूर्ण हैं। अकाल वर्ष की और तंजय कोंड की उपाधियां धारण की थी। दो उपाधियां इनकी केवल दोस्तों, अकाल वर्ष और तंजय कोंड की उपाधियां किसने धारण की थी? तो धारण की थी कृष्ण तृतीय ने। इनके दरबार में एक कवि थे जिनका नाम था कवि पूर्ण। क्या दोस्तों? कवि पूर्ण था, जिनके द्वारा शांति पुराण की रचना की गई कन्नड़ भाषा में। काफी महत्वपूर्ण है दोस्तों और कई बार पूछी जाती है कि शांति पुराण की रचना किसके द्वारा की गई है? किसके द्वारा? कवि पुण्य के द्वारा की गई है। किस भाषा में? कन्नड़ भाषा में। कवि जो पुण्य थे वह किसके दरबार में थे? तो कृष्ण तृतीय के दरबार में थे। कृष्ण तृतीय ने दोस्तों कुछ निर्माण कार्य भी किया था, जैसे कि दक्षिण भारत में एक सोमेश्वर का मंदिर का निर्माण करवाया था और इसी सोमेश्वर के मंदिर के समीप विजय स्तंभ का भी निर्माण किसने करवाया था? तो किसने करवाया था? कृष्णराज तृतीय ने करवाया था। निर्माण कार्यों में रामेश्वरम में मंदिर का निर्माण करवाया और विजय स्तंभ का भी निर्माण इन्होंने ही करवाया था। इसके बाद में जो अंतिम शासक आते हैं वह आते हैं दोस्तों कर्क कर्क तृतीय। अंतिम शासक कौन आते हैं? अंतिम शासक आते हैं कर्क तृतीय। राष्ट्रकूट वंश के अंतिम शासक कर्क तृतीय थे और कर्क तृतीय को तैलप द्वितीय, कर्क तृतीय को तैलप द्वितीय के द्वारा हराया जाता है। राष्ट्रकूट वंश के अंतिम शासक कर्क तृतीय को तैलप द्वितीय को तैलप द्वितीय के द्वारा हराया जाता है और कल्याणी के चालुक्य वंश की स्थापना की जाती है। यही थी दोस्तों क्रम से कहानी कि सबसे पहले वातापी के चालुक्य और वातापी के चालुक्य के अंतिम शासक अंतिम शासक कीर्ति वर्मन, अंतिम शासक कीर्ति वर्मन की हत्या करते हैं दंतीय दुर्ग और दंतीय दुर्ग के द्वारा राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की जाती है सात सौ बावन में। इसके बाद राष्ट्रकूट वंश के अंतिम शासक थे कर्क तृतीय। कौन थे दोस्तों? कर्क तृतीय। और इनकी हत्या की जाती है चालुक्य, कल्याणी के चालुक्य वंश के संस्थापक तैलप द्वितीय के द्वारा। अब दोस्तों देखते हैं कुछ स्थापत्य कला। राष्ट्रकूट वंश में भारत में स्थापत्य कला कुछ गुफाओं का निर्माण भी कराया है, जैसे कि महाराष्ट्र की एलोरा तथा एलिफेंटा की गुफाओं का निर्माण कहाँ है दोस्तों? महाराष्ट्र में है। कई बार यह प्रश्न पूछा गया है दोस्तों कि एलोरा की गुफाएं कहाँ हैं, एलिफेंटा की गुफाएं कहाँ हैं, तो कहाँ है दोस्तों? यह महाराष्ट्र में है। एलोरा तथा एलिफेंटा की गुफाओं का निर्माण कब हुआ? तो राष्ट्रकूट वंश के राष्ट्रकूट काल में हुआ है एलोरा और एलिफेंटा की गुफाओं का निर्माण। अब दोस्तों एली एलोरा की गुफा में करीब करीब दोस्तों चौंतीस गुफाएं हैं। चौंतीस गुफाओं में कुछ जैन गुफाएं हैं, बौद्ध गुफाएं हैं और हिंदू धर्म से संबंधित भी गुफाएं हैं। उन सभी को दोस्तों हमें याद नहीं रखना है। एक है गुफा नंबर दस और एक है गुफा नंबर पंद्रह। ये दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट गुफाएं हैं जिनसे अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं। जो गुफा नंबर दस है उसे कहा जाता है दोस्तों विश्वकर्मा गुफा। क्या कहा जाता है दोस्तों? याद रखेंगे कि गुफा नंबर दस को विश्वकर्मा गुफा कहा जाता है और गुफा नंबर जो पंद्रह है उसमें विष्णु को नरसिंह अर्थात पुरुष सिंह के रूप में दिखाया गया है। एलोरा की गुफा में टोटल चौंतीस गुफाएं हैं, जिनमें से एक दसवें नंबर की जो गुफा है उसे विश्वकर्मा गुफा कहा जाता है और जो पंद्रहवें नंबर की गुफा है उसमें विष्णु को नरसिंह अर्थात पुरुष सिंह के रूप में, पुरुष सिंह के रूप में दिखलाया गया है। तो यह था दोस्तों हमारा राष्ट्रकूट वंश। मैं मान सकता हूं दोस्तों चीजें डिफिकल्ट हैं, एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। एलोरा और एलिफेंटा की गुफाओं का निर्माण किस काल में हुआ? देखिए आप पेपर उठा के हजारों बार यही प्रश्न पूछा गया है, किस काल में हुआ है, कहां पर स्थित है, किन शासकों द्वारा इनका निर्माण किया गया है, ऐसे कई बार दोस्तों प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अभी याद रखेंगे दोस्तों, थोड़े से डिफिकल्ट पॉइंट है, आपको याद करने पड़ेंगे। जैसे जैसे आप अपनी नोट्स बनाएंगे और बार बार पढ़ेंगे। ऐसा ना करें दोस्तों आप कि एक बार यहाँ से पढ़ लिया, दोबारा कहीं और से पढ़ा, दोबारा कहीं और से पढ़ा, ऐसा दोस्तों आप कभी भी history को याद नहीं कर सकते। और history को याद करने ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है समझना। तो दोस्तों आप अपनी नोट्स बनाए एक बार वीडियो देख के, उसके बाद अपनी नोट्स को ही बार बार रिवाइज करें। यकीनन दोस्तों आपसे जो इनडायरेक्टली भी प्रश्न बनेंगे तो आप उनको भी आसानी से कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों हम देख चुके हैं राष्ट्रकूट वंश को, अब देखते हैं हम कल्याणी के चालुक्य वंश को। जैसे दोस्तों जिस तरीके से मैं आपके से पढ़ा रहा हूं आपको, आप उसी तरीके से अपनी नोट्स बनाइए। यकीन मानिए दोस्तों एग्जाम में जब प्रश्न बनेगा, जो छोटे पूरे जो प्रश्न होते हैं उनको तो मैं कराता ही नहीं हूं दोस्तों। इंपॉर्टेंट प्रश्न जो हाँ वाकई में इंपॉर्टेंट है, जो आपका दिमाग खोलेंगे और आपको लगेगा कि हाँ एग्जामिनर यहां तक भी प्रश्न पूछता है और हमने जो थ्योरी पढ़ी है वाकई में इंपॉर्टेंट थ्योरी है और हमें उसे याद करना चाहिए। अब दोस्तों देखते हैं हम कल्याणी के चालुक्य वंश को। इनका उदय जो होता है राष्ट्रकूटों के पतन के बाद होता है। जैसे कि हमने पहले देखा राष्ट्रकूटों के राष्ट्रकूट वंश के पतन के बाद कल्याणी के चालुक्य वंश का उदय हुआ और तैलप द्वितीय जो थे कल्याणी के चालुक्य वंश के संस्थापक थे, जिनके द्वारा अंतिम शासक कर्क तृतीय को हराया जाता है राष्ट्रकूट वंश के। इन्होंने जो राजधानी बनाया वो मान्यखेत को राजधानी बनाया। मान्यखेत को राजधानी किसने बनाया? तो तैलप द्वितीय में, जो कि राष्ट्रकूट वंश की भी राजधानी थी मान्यखेत। इनका संघर्ष चला एक परमार शासक मुंज के साथ। जैसे कि मैंने दोस्तों आपको पहले भी बता दिया है कि कई शासक कई राजवंश एक साथ समकालीन थे और एक साथ समकालीन होने की वजह से अक्सर राजाओं में युद्ध हुआ करते थे। और दोस्तों जब आगे के राजवंशों को आप जो क्षेत्रीय स्तर पर छोटे छोटे राजवंश थे उनको पढ़ लेंगे तो ये चीजें जैसे है परमार राजवंश है, परमार शासक मुंज जी हैं, तो ये जो प्रश्न है दोस्तों आपको आसानी से समझ में हाँ कि मुंज कौन थे, परमार वंश कहाँ पे था। आगे की वीडियो जब आप देख लेंगे फिर इसको रिवाइज करेंगे तो यकीनन आपको फिर समझ में ज्यादा से ज्यादा आएगा। तैलप द्वितीय का संघर्ष जो है परमार शासक मुंज के साथ अक्सर चलता रहता था। अक्सर कई सालों तक, मैं लिखा भी है कि इनका छह बार छह बार मुंज के साथ तो युद्ध हुआ। किसका दोस्तों? तैलप द्वितीय के मुंज के साथ छह बार युद्ध हुआ, जिसमें मुंज ने तैलप द्वितीय को छहों बार पराजित किया। छहों बार पराजित किसने किया था? मुंज ने किया था। इसका जो वर्णन मिलता है वह मिलता है दोस्तों प्रबंध चिंतामणि में। किसने मिलता है? प्रबंध चिंतामणि में मिलता है, जो एक एक कवि थे जिनका नाम था मेरुतुंग। प्रबंध चिंतामणि की रचना किसके द्वारा की गई है? मेरुतुंग के द्वारा की गई है, जिसमें प्रबंध चिंतामणि में यह वर्णन मिलता है कि तैलप द्वितीय को परमार शासक मुंज ने छह बार हराया था। इंपॉर्टेंट बुक है दोस्तों, और यह भी इंपॉर्टेंट है किसने लिखी है? मेरुतुंग ने लिखी है। अगले शासक आ जाते हैं दोस्तों सोमेश्वर प्रथम। इनके बारे में जो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है वह है दोस्तों यह है कि इन्होंने जो राजधानी थी मान्यखेत, मान्य सिंध से इन्होंने राजधानी कल्याणी को बनाया था। इसीलिए कल्याणी को राजधानी बनाए जाने के कारण इनका जो नाम हुआ वह हुआ दोस्तों कल्याणी के चालुक्य। क्या हुआ दोस्तों? कल्याणी के चालुक्य हुआ।
सोमेश्वर प्रथम के द्वारा राजधानी मान्यखेत से कल्याणी बनाई जाती है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है और यही पॉइंट दोस्तों हजारों बार SSC वगैरह में, पीसीएस वगैरह में पूछा जाता है। चोल नरेश राजराज, चोल नरेश एक थे, चोल नरेश राजराज ने हराया था। जैसे कि दोस्तों कल की वीडियो में जब सभी राजवंशों को मैंने बताया था कि कहां पर अवस्थित थे, तो उसमें मैंने बताया था एक चोल वंश को पढ़ा था हमने संगम काल में, और वही चोल वंश नौवीं शताब्दी में फिर उभर कर सामने आता है। और चोल वंश के शासक थे जिनका नाम था राजराज। क्या दोस्तों? राजराज। राजराज के द्वारा सोमेश्वर प्रथम को हराया जाता है, हरा दिया जाता है। और इन्होंने दोस्तों तुंगभद्रा नदी में जैसे ही राजराज के द्वारा राजराज के द्वारा सोमेश्वर प्रथम को हराया जाता है, वैसे ही खुद में अपमान महसूस कर इन्होंने तुंगभद्रा नदी में आत्महत्या कर ली थी। अब याद करिए दोस्तों कि तुंगभद्रा नदी में और किसने आत्महत्या की थी, याद करिए दोस्तों। यकीनन है दोस्तों अगर आप ध्यान से वीडियो को देख रहे होंगे और पढ़ रहे होंगे तो आपका जरूर प्रश्न समझ में आ रहे होंगे कि हाँ किस तरीके से प्रश्न बन सकते हैं, और अब तक मेरे पढ़ाने का तरीका भी आप समझ चुके होंगे। थोड़ी सी मेहनत दोस्तों करिए कि मैं नहीं चाहता कि एक भी पॉइंट आपके लिए छोड़ा जाए, नहीं तो मैं दोस्तों यह वीडियो को आपको 15 से 20 मिनट में पढ़ाकर चला जाता, लेकिन उससे हो क्या था, मेरा मकसद आपको रटाना नहीं है, वो प्रश्न भी आपको सिखाना है जो आपने नहीं भी पढ़े हैं तो आप कर पाए। तीन ऑप्शंस को आप किस तरीके से काट सकते हैं जब आपने ज्यादा से ज्यादा प्रश्नों को याद किया होगा। जब आप तीन प्रश्नों को काटने के काबिल बन जाएंगे तभी आप तीन ऑप्शंस को काट सकते हैं और अपना आंसर निकाल सकते हैं। तुंगभद्रा नदी में किसने आत्महत्या की थी? सोमेश्वर प्रथम ने की थी। क्यों की थी? क्योंकि राजराज प्रथम ने हटा हरा दिया था, जो कि ये चोल शासक थे। राजधानी है मान्यखेत से कल्याणी बनाया था। अगले जो शासक आते हैं दोस्तों वह आते हैं विक्रमादित्य सिक्स। विक्रमादित्य सिक्स जो कि ये कल्याणी के चालुक्य वंश के सबसे प्रतापी शासक थे। ऐसे ही प्रश्न दोस्तों पूछे जाते हैं कि विक्रमादित्य सिक्स किस राजवंश से थे, तो किस राजवंश थे? कल्याणी के चालुक्य वंश से संबंधित है। इन्होंने दोस्तों कुछ निर्माण कार्य करवाया और इनके दरबार में प्रमुख कवि भी थे। निर्माण कार्य में अगर हम बात करते हैं विक्रमपुर नगर बसाया, विक्रमादित्य विक्रमादित्य सिक्स ने विक्रमपुर नगर बसाया और विष्णु के मंदिर का निर्माण करवाया। दोस्तों विष्णु के मंदिर का निर्माण करवाया और मंदिर के समीप में ही एक झील का भी निर्माण किसने करवाया था? तो विक्रमादित्य सिक्स ने करवाया था। फिर से दोस्तों देखते हैं कि विक्रमादित्य सिक्स जो कि यह कल्याणी के चालुक्य वंश के सबसे प्रतापी राजा थे, विक्रमपुर नगर को इन्होंने बसाया, विष्णु के मंदिर का निर्माण करवाया और मंदिर के समीप ही एक झील का निर्माण भी इन्होंने ही करवाया था। अगले जो दोस्तों पॉइंट आ जाता है वह मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि विक्रमादित्य सिक्स के दरबार में थे दोस्तों दो कवि, दो कवि थे, जिनमें से एक थे दोस्तों राजकवि। एग्जाम में पूछता है दोस्तों कि विक्रमादित्य सिक्स के राजकवि ये कौन थे? वह थे दोस्तों बिल्हड़। या बिल्हड़ किसके दरबार में थे? तो बिल्हड़ किसके दरबार में थे? तो विक्रमादित्य सिक्स के दरबार में थे, जिनके द्वारा एक महत्वपूर्ण मोस्ट इंपॉर्टेंट पुस्तक लिखी गई थी दोस्तों, जिसका नाम है विक्रमांक चरित्रम। विक्रमांक, इन्हीं की जीवनी को ही दोस्तों इन्होंने बिल्हड़ ने लिखा था विक्रम, विक्रमांक चरित्रम में। बिल्हड़ के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? विक्रमांक चरित्रम लिखी गई। बिल्हड़ किसके दरबार में थे? तो विक्रमादित्य सिक्स के दरबार में थे। एक इसके दरबार में, इनके दरबार में शासक थे जिनका नाम है विज्ञानेश्वर। विज्ञानेश्वर, और विज्ञानेश्वर के द्वारा एक ग्रंथ लिखा जाता है जो है मिताक्षरा। मिताक्षरा विज्ञानेश्वर के द्वारा एक ग्रंथ लिखा जाता है जिसका नाम क्या है दोस्तों? मिताक्षरा नाम है। एक हजार छिहत्तर ईस्वी में, एक हजार छिहत्तर एडी ईस्वी में चालुक्य विक्रम संवत, चालुक्य याद रखेंगे दोस्तों, चालुक्य विक्रम संवत है यह। चालुक्य विक्रम संवत किसने चलाया था दस छिहत्तर में? कुछ किसने चलाया था? तो चलाया था विक्रमादित्य सिक्स ने चलाया था। यह थे दोस्तों दो तीन पॉइंट विक्रमादित्य सिक्स के बारे में। सबसे प्रतापी शासक थे, विक्रमपुर नगर बसाया, विष्णु मंदिर का निर्माण करवाया और झील का भी इन्होंने निर्माण करवाया था। एक कवि के राजकवि थे बिल्हड़, जिनके द्वारा विक्रमांक चरित्रम लिखी गई थी। एक थे दोस्तों विज्ञानेश्वर, जिनके द्वारा मिताक्षरा पुस्तक लिखी गई थी। अगले दोस्तों जो पॉइंट है दस छिहत्तर में चालुक्य विक्रम संवत को इन्होंने चलाया था। अगले जो चौथे शासक आ जाते हैं वह आते हैं दोस्तों तैलप तृतीय। तैलप तृतीय संस्थापक तैलप द्वितीय। मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, सबसे ज्यादा कंफ्यूजन एग्जामिनर यही बनाता है कि तैलप द्वितीय या तैलप तृतीय। हमने पढ़े तो दोस्तों दोनों होते हैं, एक है अंतिम शासक, एक है प्रथम शासक यानी संस्थापक। तैलप द्वितीय जो है दो है, तो यह क्या है दोस्तों? संस्थापक है। तैलप तृतीय क्या है? यह अंतिम शासक है। और यादवों के द्वारा इनका पतन कर दिया जाता है, यादवों के द्वारा। यादव जो वंश रहे हैं दोस्तों भारत में, उनके बारे में हम देखेंगे जब यादव वंशों को हम पढ़ेंगे। यादवों के द्वारा इनका पतन कर दिया जाता है। और ऐहोल को एक नोट डाल के आप दोनों पॉइंटों को लिखेंगे कि यादवों के द्वारा किसका, कल्याणी के चालुक्य वंश का पतन किया जाता है और ऐहोल को मंदिरों का शहर कहा जाता है। यह प्रश्न दोस्तों कई बार पूछा गया है कि मंदिरों का शहर किसे कहा जाता है। तो दोस्तों मंदिरों का शहर एक तो वाराणसी को भी कहा जाता है, लेकिन अगर पूछता है प्राचीन भारत के नजरिए से तो किसे कहा जाता था? ऐहोल को कहा जाता था। इसके बाद में दोस्तों आता है वेंगी के चालुक्य। वेंगी के चालुक्य, वेंगी के चालुक्य कहाँ थे दोस्तों? यह थे दोस्तों आंध्र प्रदेश वाले क्षेत्र में। कहाँ पे दोस्तों? आंध्र प्रदेश, जो कि हमने, अगर आपने कल की वीडियो देखी होगी तो सभी की लोकेशंस को आप आसानी से समझ पा रहे होंगे। आंध्र प्रदेश वाले क्षेत्र में थे कौन दोस्तों? वेंगी के चालुक्य। अब बताइए आंध्र प्रदेश के हाल ही में आंध्र प्रदेश की सरकार के द्वारा राजधानी कहाँ पर स्थानांतरित की गई है, राजधानी किसे बनाया गया है? क्योंकि आंध्र प्रदेश की तीन राजधानी थी, लेकिन ऑफिशियल तौर पर अब राजधानी एक बना दी गई। तो आप कमेंट से बताएं, देखते हैं कितने भाई वीडियो को ध्यान से देखते हैं और उन्हें पता है।
वेंगी के चालुक्य वंश में दोस्तों खासकर कुछ पढ़ना नहीं है, एक संस्थापक पढ़ना है और प्रमुख शासक थे विजयादित्य तृतीय, उनको पढ़ना है। संस्थापक जो है दोस्तों वह है विष्णुवर्धन। इनको दोस्तों आप याद रखेंगे, पूछा जाता है कई बार कि वेंगी के चालुक्य वंश के संस्थापक कौन थे, वह थे विष्णुवर्धन। यह दोस्तों हम देख सके विष्णुवर्धन को वेंगी का शासक किसने नियुक्त किया था और वेंगी को किसने जीता था, वो सब हम कल की वीडियो में पढ़ चुके हैं। मेरा उद्देश्य दोस्तों यही रहता है कि चीज में अगर एक बार भी आपको बताऊं तो आपका यह फर्ज बनता है, आपका यह उद्देश्य रहना चाहिए कि मैंने अगर एक बार बताया तो आप उसको लिखें और याद करें, क्योंकि दोस्तों मैं नहीं चाहता कि बार बार चीजों को बताया जाए और वीडियो बड़ी बने और आपको देखने में भी फिर परेशानी हो। संस्थापक विष्णुवर्धन थे और वेंगी के चालुक्य वंश के सबसे जो प्रतापीय शासक थे वह थे विजयादित्य तृतीय। विजयादित्य तृतीय किस वंश से थे? वेंगी के चालुक्य वंश से थे और इनके सेनापति थे एक जिनका नाम था पंडरंग। क्या दोस्तों पंडरंग एक बार पूछा गया था तो मैंने लिखा है, पंडरंग थे। अब दोस्तों कुछ विविध पॉइंट है चालुक्य वंश के बारे में जो इंपॉर्टेंट है कि चालुक्य वंश में दोस्तों महिलाओं को उच्च पदों पर नियुक्त किया जाता था, महिलाओं को उच्च पदों पर नियुक्त किया जाता था और महिलाओं को जो स्थिति थी, महिलाओं की जी जो स्थिति थी वो चालुक्य वंश में अच्छी थी। कैसी थी? अच्छी थी। विजयादित्य, विजयादित्य के भाई कौन दोस्तों? विजयादित्य के भाई, विजयादित्य जो तृतीय है इनके भाई जिनका नाम था चंद्रादित्य। विजयादित्य के भाई चंद्रादित्य की एक पत्नी थी जिनका नाम था विजय भट्टारिका। विजय भट्टारिका के द्वारा अपने नाम से, विजय भट्टारिका के द्वारा अपने नाम से दो ताम्रपत्र लिखवाए जाते हैं। यह प्रश्न दोस्तों UPSC में पूछा गया था कि विजय भट्टारिका पहली बात तो किसकी पत्नी थी? तो चंद्रादित्य की पत्नी थी, चंद्रादित्य की पत्नी थी और इन्होंने अपने नाम से दो ताम्रपत्रों को लिखवाया था। एक चीनी यात्री था जिसका नाम था दोस्तों मात्वालिन। मात्वालिन, मात्वालिन चीनी यात्री ने चालुक्य के शासन, चालुक्यों के शासन में भारत की, भारत की यात्रा की थी और भारत चीन संबंधों के बारे में भी इसने वर्णन किया है। याद रखेंगे दोस्तों कि मात्वालिन किस राजवंश के शासनकाल में भारत में आता था? तो मात्वालिन पहली बात तो कौन था? चीनी यात्री था। किस राजवंश के शासनकाल में भारत में आया था? तो किस, जब चालुक्य वंश था दक्षिण भारत में आया और इसने चालुक्य वंश में और चीन वंश के साथ भारत चीन के संबंधों के बारे में, चालुक्य या चीन के संबंधों के बारे में इसने वर्णन किया था। तो यही थी दोस्तों आज की हमारी यह क्लास, जिसमें हमने उत्तर भारत में त्रिपक्षीय संघर्ष को देखा, दक्षिण भारत के चालुक्य वंश को पूर्णतः समाप्त किया और हमने देखा दोस्तों राष्ट्रकूट वंश को। हमने दक्षिण भारत और उत्तर भारत के राजवंशों को भी देखा किस तरीके से एक दूसरे में झड़पें हुई हैं। और कल की वीडियो में बेसिकली हमारा मैप वाला वीडियो था जिसमें हमने मैप से समझा था कि हाँ किस क्षेत्र में भारत के कौन कौन से राजवंश अवस्थित थे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। और लाइट वगैरह दोस्तों कुछ है नहीं तो वीडियो बना रहा हूँ सन की लाइट में, तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको दिखाई दे रही होंगी। फैसिलिटी दोस्तों भले ही थोड़ी सी कम हो, लेकिन यकीन मानिए दोस्तों अगर आप इससे पढ़ लेते हैं तो ज़रूर आपको एग्जाम में ना केवल फ़ायदा मिलेगा बल्कि इससे बाहर आपसे प्रश्न नहीं पूछा जा सकता। और अगर पूछा भी जाता है और आपने नहीं पढ़ा है तो आप फिर तीन ऑप्शंस को काट के अपना आंसर जरूर निकाल पाएंगे, क्योंकि ना तो आप इससे ज़्यादा याद कर सकते हैं और ना ही इससे ज़्यादा किसी भी बुक में आपको देखने को मिलेगा। मेरा उद्देश्य रहता है दोस्तों कि मैं कम से कम पॉइंट में आपको ज़्यादा से ज़्यादा बताने की कोशिश करूं, ताकि आपको ज़्यादा लंबा याद ना करना पड़े, छोटे-छोटे शब्दों में ही आप बड़ी-बड़ी चीज़ों को याद कर पाएँ। तो जो कुछ आज की वीडियो हमने दोस्तों पढ़ा है तो उम्मीद करता हूं आपको पसंद आएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।